नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आपका रीट का एग्जाम है और रीट एग्जाम से संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण बातें करने वाले हैं। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है कि Exam Hall में आपको किन चीजों का ध्यान रखना है, क्योंकि ये बातें इतनी महत्वपूर्ण है। कई बार जैसे मान लीजिए विद्यार्थी कुछ मिस्टेक के रहते हुए सिलेक्शन होने से रह जाता है। अब किसी का मान लीजिए कट ऑफ 75 गई है और किसी के नंबर ही अगर 30% आ रहे हैं तो उसको दुख नहीं होगा। 75 कट ऑफ गई है, किसी के 60% आ रहे हैं, 65% आ रहे हैं, तो उसका दुख होगा कुछ। और अगर 75 कट ऑफ गई है और नंबर आ रहे हैं 74, 74, 73, तो वो दुख बहुत बड़ा होता है। तो वो चीज जो है वो नहीं हो कि कुछ लापरवाही की वजह से, कुछ मिस्टेक की वजह से नुकसान हो जाए, तो वो चीज नहीं हो। इसलिए थोड़ा उन चीजों पर मैं एक बार आपको ये बातें बता रहा हूं, आप बहुत ध्यान से इनको सुनना, एक एक पॉइंट को सुनना, पूरे वीडियो को अच्छे से सुनना। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं, देखिए Exam Hall में आपको किन चीजों का ध्यान रखना है। उससे पहले मैं आपको थोड़ा दूसरी चीजें बता दूं कि एग्जाम से पहले जो आपका एग्जाम सेंटर है, सबके सेंटर जो हैं विद्यार्थियों के लगभग बाहर ही आ रहे हैं। आप जैसे किसी डिस्ट्रिक्ट के हैं, आपका दूसरे डिस्ट्रिक्ट में आ रहा है, डिस्ट्रिक्ट के आस के जो उसके स्थान है आसपास के, वहां पर सेंटर आ रहे हैं। तो कोशिश ये करें कि आप एग्जाम से एक दिन पहले वहां पर पहुंच जाएं। जैसे आपका नेक्स्ट डे 26 को है, तो ये आपकी कोशिश रहनी चाहिए कि 25 तारीख को जो है वो आप अपने सेंटर पर पहुंच जाएं। और एग्जाम बिल्कुल ही पास में है कि रास्ता आपका 1 घंटा, 2 घंटे, 2.5 घंटे, 3 घंटे तक का रास्ता है, तो ये है कि फिर आप सुबह मॉर्निंग में जल्दी रवाना हो सकते हैं, 5 बजे, 5:30 बजे और 8 बजे तक। यानी मेन बात यह है कि जो आपका एग्जाम सेंटर है उससे 2 घंटे पहले आपको उस सेंटर पे पहुंच जाना चाहिए, इस तरह की आपकी कोशिश हो। और अगर एक दिन पहले पहुंचते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपका सेंटर कितनी दूर है, तो फिर आप आधे घंटा पहले भी या 1 घंटा पहले भी जो अपने सेंटर पर जा सकते हैं। वो फिर उसमें आपका जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें लिखा होगा समय कि इतने समय पहले आपको पहुंचना है, तो उस चीज को आप ध्यान में रखिएगा। तो जो एडमिट कार्ड में आपके जो भी चीजें लिखी हुई है उनको अच्छे से फॉलो कीजिएगा कि उन्होंने क्या-क्या बोला है कि ये चीज आपको लेकर के आनी है, ये नहीं लेकर के आना है। तो उन छोटी-छोटी बारीकी से उन सभी चीजों का अध्ययन करें। पूरे, पूरे प्रवेश पत्र को बहुत अच्छे से पढ़िएगा। उसमें केवल आपको यही नहीं पढ़ना है कि सेंटर कहाँ है, उसमें जो निर्देश लिखे होते हैं, क्या पहनना है क्या नहीं पहनना है, ये हर चीज उसमें लिखी होती है। तो फिर वहां जाकर के आपकी समस्या आ जाए तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसके बाद में तो एग्जाम से एक दिन पहले प्रयास करें कि आप पहुंच जाए। इसके बाद जो आपका एडमिट कार्ड है इसको निकालें, ऐसा नहीं हो कि आप भूल जाएं या जैसे सही एडमिट कार्ड हो वो आप। इसके साथ आपको एक जो है पहचान पत्र की आवश्यकता पड़ती है, कोई भी हो सकता है, जैसे आधार कार्ड है या और भी कोई भी हो तो वो आप ले सकते हैं। इसके अलावा कि आपको जो पेन यूज करना है, कौन सा बॉल पेन यूज करना है, उसमें क्या लिखा हुआ है, उस चीज को ध्यान में रखिएगा। कई जगह एडमिट कार्ड में लिखा होता है कि पारदर्शी पेन होना चाहिए। पारदर्शी पेन का मतलब है कि उसमें दिखनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि पारदर्शी पेन आप पूरा पेन के अंदर कुछ नजर नहीं आ रहा है। तो पारदर्शी पेन जो आते हैं उनमें दिखना चाहिए कि भाई अंदर जो स्याही है भरी हुई है वो दिखनी चाहिए, तो वो पारदर्शी पेन में आते हैं। ब्लू चाहिए, ब्लैक चाहिए, तो वो सब चीज आप एक एक चीज का अध्ययन करें। दूसरी बात यह है कि एग्जाम सेंटर पर जा रहे हैं तो आपको पता है कि फोन वगैरह हो गए या आपका जैसे जो भी पर्स है, तो ये कई चीजों की एंट्री नहीं है। तो पहले से आप सोच के जाएं कि मुझे मेरा फोन वगैरह है, मैं मेरा कहां रख सकूं। अगर आप नहीं लेके जाएं तो ज्यादा बेटर है। हालांकि दूसरे शहर जा रहे हैं, दूसरी जगह जा रहे हैं तो लेके तो जाना ही पड़ेगा, लेकिन फिर भी अगर आपके साथ कोई जा रहा है तो उनको दे दें, या पर्स वगैरह है तो सही जगह पर रखें। थोड़ा इन चीजों का आप ध्यान में रखिएगा। तो ये कुछ बेसिक सी बातें हैं। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, जो आपका एग्जाम सेंटर का नाम आता है तो कई बार मिलते जुलते नाम वाले स्कूल भी आ जाते हैं। कई बार उसके आगे फर्स्ट लिखा होता है, कई विद्यालय के आगे सेकंड लिखा हुआ है, नाम सेम ही है, एक हल्का सा डिफरेंस है। तो थोड़ा उस चीज का जरूर ध्यान रखें। कई बार मैंने विद्यार्थियों को देखा है कि सेंटर पे जाना था कहीं और, वो गलती से किसी और सेंटर पर पहुंच गए। अब एग्जाम में बचे हैं 20 मिनट 25 मिनट, वहां जाकर के पता चलता है कि वो सेंटर उनका है ही नहीं, और वो सेंटर उनका आधी घंटा दूर कहीं दूसरी जगह है। अब उसकी क्या हालत होगी ये आप समझ सकते हैं। इन छोटी छोटी चीजों का बारीकी से आपको ध्यान रखना है। और दूसरी बात आपको और बता दूं, जब आप एग्जाम देने के लिए दूसरे सेंटर पर दूसरे शहर जा रहे हैं तो वो जो समय आपको बीच में मिल रहा है उसको फालतू ऐसा नहीं है कि बैठे बैठाए पास में कोई मिल गया और, और भाई बता कहां से है, क्या चल रहा है, कहां कोचिंग की, कोई इन चीजों का समय नहीं है फालतू में व्यर्थ बातें करने का। आप कोई बुकलेट साथ में लेके जा रहे हैं तो उसको साथ में ले जाके पढ़िएगा, जो है नोट्स वगैरह आपने पढ़ते रहें। और अगर वो भी नहीं पढ़ते हैं तो जो भी वीडियो मैंने बना रखे हैं शॉर्ट में, या जो भी वीडियो वगैरह आप देखते हैं तो उनको, उनको फास्ट मोड पे आप चला करके और फटाफट जो है रिवीजन कर सकते हैं। तो उस समय का सदुपयोग करें। अब बात करते हैं Exam Hall में। तो जब Exam Hall में आप एंटर करते हैं, अपनी सीट पर बैठते हैं, उसके बाद जब आपका पेपर आपके सामने आता है तो सबसे पहला मैं स्टेप आपको बता देता हूं। इसमें दो तीन स्टेप हैं, वो आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले आप पूरे पेपर को एक बार जो है पूरा पढ़ दीजिए, जो आपके उसमें जो भी है, जैसे बाल विकास के तीस क्वेश्चन आएंगे, दो भाषाओं के आएंगे तीस तीस, और इसके बाद जैसे विद्यार्थी रीट लेवल फर्स्ट के हैं तो उनके वो तीस, तीस का जो अनुपात है, और जो इसके हैं एसएसटी के, उनके वो साठ क्वेश्चन वाला, साइंस मैथ वाले हैं उनके साठ क्वेश्चन का। तो आपको पहली बार जब आप देखिए इस चीज के लिए मेंटली रूप से तैयार रहिएगा कि हो सकता है कि उसमें काफी क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको पहली बार में नहीं आते होंगे। साइकोलॉजी मान लीजिए, साइकोलॉजी है अब मैं तो ये मान के चल रहा हूं कि पिछले डेढ़ दो साल से इतनी चीजें मैंने भी आपको बताई है, बेहतरीन से बेहतरीन चीजें आपको यहां पे दी हैं। तो बाल विकास वगैरह हो गया तो उसमें मुझे तो लगता है कि दुनिया का कोई भी एग्जामिनर अगर एग्जाम बना देगा तो आपको कोई हिलने की जरूरत नहीं है, उसमें कोई समस्या नहीं आएगी, चाहे कैसा भी पेपर बना दे वो, चाहे रीट लेवल फर्स्ट का जो रीट का लास्ट बार पेपर आया था उससे भी ज्यादा अगर कोई और बेहतरीन पेपर बनाता है तो भी आपके समस्या नहीं आएगी। तो लेकिन फिर भी मान लीजिए कोई क्वेश्चन वगैरह आपको भिड़ने में लगा, अरे नहीं नहीं ये तो मुझे आ ही नहीं रहा है, शुरू के सात आठ क्वेश्चन ऐसे आ गए, तो ये बहुत एक अच्छा तरीका है कि आप एक बार पूरे पेपर को सरसरी नजर से अपनी आंखों से निकाल दीजिए, बिना ये सोचे बिना कि आपको उसमें से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं और कितने नहीं आ रहे हैं। हालांकि एक तरीका यह भी होता है कि जो पोर्शन की तैयारी आपकी जो सबसे अच्छी तैयारी हो वो पोर्शन आप सबसे पहले देखिए, या जैसे मान लीजिए कोई भाषा का हो गया या जैसे एसएसटी की है, लेकिन उससे भी जो बेहतरीन तरीका है ये है कि आप पूरे पेपर को एक बार अपनी सरसरी नजर से पूरे पेपर को अपनी आंखों से निकाल दीजिए, बिना ये सोचे बिना कि आपको कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं और कौन से नहीं आते, या कोई आपको हार्ड है मुश्किल है, ऐसा कुछ नहीं करना है। उससे आप जो है पूरा पेपर आपके ध्यान में होगा कि हां अब मुझे क्या करना है। तो जब आप पहली बार में पूरे पेपर को पढ़ते हैं तो पहली बार में डेढ़ सौ में से पचास साठ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको पहली बार में पढ़ते ही आ जाएंगे। मैं जो आप एक एक बात बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहली बार में पचास साठ के लगभग ही आएंगे। आप ऐसा नहीं है कि किसी को पचास साठ आ रहे हैं वो सोचे यार मुझे तो पचास साठ ही कैसे आ रहे हैं पहली बार में पढ़ते ही। यानी ये पचास साठ तो उस तरह के क्वेश्चन होंगे कि जैसे महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था तो चेतक, हाथी का क्या नाम था राम प्रसाद। इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलेंगे, चाहे वो बाल विकास हो, चाहे भाषा हो, चाहे एसएसटी हो या रीट लेवल फर्स्ट हो या सेकंड, जो भी आपका मैटर है। डेढ़ सौ में से एक सौ पचास में से पचास साठ क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जो आपको देखते ही फटाक से आप उसका उत्तर आ जाएगा आपको। तो वो जो क्वेश्चन है उनके आप, अब जैसे मान लीजिए ये आपका क्वेश्चन है, यहां चार ऑप्शन है और आपने क्वेश्चन पढ़ते ही जब पढ़ रहे हैं और आपके क्लिक हो गया कि हाँ इसका उत्तर ये है, जैसे ए है तो ए के इस तरह का डॉट लगा दें। ऐसा नहीं है कि पूरा ये ले भाई ये हो गया, ऐसे नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है कि बाद में आपको उत्तर चेंज करने की जरूरत भी पड़े उसमें। अभी मैं बता रहा हूं कैसे चेंज करना पड़ेगा कैसे नहीं। तो एक डॉट लगा दीजिए कि आपको समझ में आ जाए कि हाँ इसका उत्तर ये है। दूसरा क्वेश्चन क्या उसमें सी है, सी के यूं डॉट लगा दिया कि अच्छा ये है। तो अब इसके बाद में आप डॉट डॉट लगाते चलें।
अब जो श्योर हो उनको मार्क करते जाएं। अब आपको आना है दोबारा, जब आपको पेपर ध्यान से पढ़ना है, अब आपको बहुत अच्छे से पेपर को दोबारा पढ़ना है और पेपर दोबारा में कौन से क्वेश्चन पढ़ने हैं वो क्वेश्चन दोबारा बहुत ध्यान से पढ़ने हैं, जो 50 60 क्वेश्चन, 40 50 60 70 जो भी सही में आपके, जिनमें आप 100% श्योर थे हाँ इसका तो ये था, अब उनको दोबारा पढ़िए। क्योंकि कई बार ऐसा भी हो जाता है कि उसने पूछा है महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम या हाथी का नाम पूछा और आपके दिमाग में जो चल रहा है, जैसे मान लीजिए महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम पूछा और आपके दिमाग में चल रहा है हाथी और आप सही करके आगे राम प्रसाद, तो गलत हो गया वो। तो कई बार इस तरह से जो आपके उस टाइम माइंड में विचार आते हैं, थॉट आते हैं, उनमें भी एक दूसरे पर समस्या हो जाती है। तो जो क्वेश्चन आपके 100% आपको सही लग रहे थे उनको अब दोबारा अच्छे से पढ़िए उन 50-60 क्वेश्चन को, और वो क्वेश्चन कौन से थे आपने डॉट लगा रखे हैं आपको वैसे ही मालूम होगा, और नहीं तो आप इसके साथ में डॉट तो जो उत्तर थे उनके लगाने लगाने हैं, क्वेश्चन पर भी हल्का इस तरह से छोटा मार्क कर सकते हैं या डॉट लगा सकते हैं, ताकि आपको ये डॉट, अगर ये लगा दीजिएगा डॉट, ये ज्यादा सही रहेगा, आपको ध्यान में रहेगा कि हाँ ये, ये क्वेश्चन मुझे दोबारा देखने हैं। अब उनको अच्छे से पढ़िए, समझ समझ के। अब आप श्योर हो जाएं कि हाँ इसका यही है, और इसमें से भी 5-6 ऐसे निकलेंगे जो पहली बार में आपको लग रहा था कि 100% यही है, लेकिन उसका उत्तर दूसरा निकलेगा। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। अब आप उनमें 100% श्योर हो गए कि हाँ भाई अब मैं इनमें 100% श्योर हूं 50 60 70 क्वेश्चन में। इसके बाद जो है आप इनके गोले काले कर सकते हैं। आपको ये एक चीज तो ध्यान देनी है कि 150 क्वेश्चन आपको एक साथ नहीं गोले काले करने हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि दिमाग वैसे भी उस समय थोड़ा होता है ऐसा ही कि एग्जाम का दबाव होता है, और ऊपर नीचे एक भी गोला काला उल्टा सीधा हो गया जो आपको पांचवें क्वेश्चन में भरना था, सी सी चल रहा है, अचानक छठे सातवें तक आते आते आपके ये हो गया कि डी, अब वो डी भरना आपको नौवें क्वेश्चन में था या सातवें में भरना था, और एक भी उत्तर गलत हो गया, एक भी गोला अगर गलत भर दिया वो सीरीज चलती जाएगी, सारे गोले गलत हो जाते हैं। तो उस चीज का आपको ध्यान में रखना है, जो भी गोले काले करें एक साथ सारे काले नहीं करने। आप इनमें एकदम 100% श्योर हो तो अच्छे से मिलान कर करके करें कि सातवां क्वेश्चन ये है, अच्छा सातवें का उत्तर सी, अच्छा फिर पंद्रहवां क्वेश्चन, अच्छा पंद्रहवें का जो उत्तर है तो पंद्रहवें का सी, क्वेश्चन और उसका उत्तर क्या। फिर जब आंसर सीट भरें तो आपके सामने 15 नंबर आपको दिखना चाहिए और फिर गोला काला कीजिएगा। ये बहुत छोटी छोटी मिस्टेक होती है विद्यार्थियों के, चार चार पांच पांच गोले नॉर्मली वो गलत भर देते हैं वो।
तो वही मैं आपको बता रहा हूं कि जितनी कट ऑफ जाती है, अगर एक दो नंबर से आसपास से रह गए और वो भी ऐसी गलतियों के कारण, तो इन गलतियों की तो भरपाई नहीं हो सकती। तो ये आपका हो गया। इसके बाद में है कि सभी गोले जो है वो एक साथ भरने की गलती आपको नहीं करनी है। इसके बाद देखिएगा, जैसा मैंने आपको बताया दूसरा जो था स्टेप, उसमें आपने 100% श्योर वाले कर दिए। अब तीसरा स्टेप जो है इसमें, उसमें आपको यह करना है कि अब जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे थे, या जैसे मान लीजिए अब आपको शुरू से देखिएगा कि जिन क्वेश्चनों में आपको लगता है कि दो ऑप्शन सही हैं, तीन ऑप्शन सही हैं, तो वो अब आपको ध्यान से पढ़ने हैं। और एक ऐसा रामबाण तरीका है जो आपको बहुत ज्यादा फायदा देगा। जब आप क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो एक बार के लिए उसके ऑप्शन ना देखें आप, जो एक तरीका है रामबाण। और क्वेश्चन पढ़ते ही जो आपके माइंड में सबसे पहला आपके दिमाग में नाम आ रहा है, तो 90% चांस ये होता है कि जो उत्तर होता है वो उसका वो ही होगा। ये जो स्थिति है मैं आपको किन में बता रहा हूं जिनमें मान लीजिए आपको थोड़ा सा ये डाउट हो जाए कि भाई ये सही है या ये सही है या ये सही है, आपको दो तीन ऑप्शन में डाउट हो रहा हो, तो एक बार फिर से आप जो है वो बहुत ध्यान से सोचें, अपनी आंखें बंद करें और ये सोचें कि फर्स्ट टाइम क्वेश्चन पढ़ते ही आपके माइंड में क्या क्लिक हो रहा है, क्योंकि अगर आपने पढ़ रखा है तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं सेव तो है वो, लेकिन उस समय की जो स्थिति है, कंडीशन है, वो ऐसी है कि वो पूरे अच्छे से याद नहीं आ रहा। तो थोड़ा सा पहली बार में पढ़ते ही जो उत्तर आ रहा है, 90% चांस यही होता है कि उसका उत्तर वही होता है। तो इस तरह से आप पढ़ते पढ़ते जो है अपने उत्तर के नजदीक पहुंच सकते हैं। और चूंकि आपको जो है क्वेश्चन सभी के डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन हल करने हैं, क्योंकि रीट में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको पूरे 150 क्वेश्चन Solve करके आने हैं। इसके बाद में हम देखेगा, कई बार विद्यार्थी क्या करता है कि जो उसके आसपास स्टूडेंट बैठा है और वो गोले काले फटाफट धड़ाधड़ गोले काले किए जा रहा है, ये ये उसको आपके इतने बड़े बड़े मार्क दिखे हैं, इतना वो बड़े बड़े निशान लगा रहा है, तो विद्यार्थी थोड़ा उसको देख के भी ऐसे थोड़ा निराशा हो जाता है कि अरे इनकी तैयारी तो बहुत शानदार है। जबकि हो सकता है कि वो पहली बार में, मान लीजिए पहली बार या जो भी हो, पहली बार में भी कई विद्यार्थी बहुत ऐसा, पहली बार में भी कई विद्यार्थी काफी सीरियस होते हैं और बहुत जने नहीं होते। हो सकता है कि उसकी एग्जाम की कोई तैयारी नहीं हो, या वो सिर्फ ये देखने के लिए आया हो कि रीट का एग्जाम कैसे होता है, बस सिर्फ देखने के लिए आया हो, तो वो तो पूरे धड़ाधड़ भरेगा, यूं साहब यूं गोले काले करेगा, ये देखो, और पूरे फटाफट एक घंटे में पेपर तैयार। ऐसी गलती मत करना, पड़ोसी को ज्यादा होनहार मानने की मिस्टेक मत करना। आपने जितनी तैयारी कर रखी है, अगर मैंने, आ, मैंने आपको जितनी बातें यहां बताई है पिछले डेढ़ दो साल से रीट के लिए, जो जब से Rpsc किताबें शुरू की थी उसके बाद से रीट के लिए, और पहले पे जो लास्ट रीट का एग्जाम हुआ था उस टाइम भी, तो ईमानदारी से अगर आपने चीजें फॉलो की है, वास्तव में की है, क्योंकि आप जानते हो आपने की है या नहीं की है, आपने ईमानदारी से फॉलो की है, तो जो रास्ता मैंने आपको बताया था वो रास्ता ऐसा है कि मुश्किल से 5-10% विद्यार्थी भी ढंग से उस रास्ते पर नहीं चल पाते। जितने फॉर्म भरे होंगे, जितने विद्यार्थियों ने यहां वीडियो वगैरह देखते होंगे, उनमें मुश्किल से 5-10% विद्यार्थी हैं। जैसे 1 लाख विद्यार्थी मान लीजिए यहां देखते हैं, तो 1 लाख में से भी 10,000 मैक्सिमम, मैक्सिमम बता रहा हूं आपको, मैक्सिमम से मैक्सिमम 5,000 से 10,000 के बीच में ऐसे विद्यार्थी होंगे जो ईमानदारी से उन्होंने सारी बात फॉलो की हुई। क्योंकि कैसे तैयारी करनी है ये वीडियो देखना आसान होता है, उस तैयारी को अब करना है, आगे पढ़ना है, वो चीज बहुत मुश्किल होती है। लेकिन गारंटी है सिलेक्शन 100% होगा। तो अपने आप पे विश्वास रखना, आपने जो तैयारी की है उस तरह से तैयारी करना सबके बस की बात नहीं होती। विद्यार्थी हिम्मत हार जाते हैं, इतना कौन रामायण करे, कौन इतनी मेहनत करे, पहले ये किताबें पढ़ो Rpsc वाले, एक एक लाइन टू लाइन पढ़ो बच्चों की तरह। कई बार विद्यार्थियों को लगता है कि मैं तो बीए कर ली, मैं तो बीएड कर ली, मैं क्यों ये लाइन टू लाइन बच्चों की तरह मैं क्यों पढ़ूं, मैं तो बड़ा हो गया हूं। यही वो मात खा जाता है। जैसे मान लीजिए एक 10वीं क्लास का बच्चा तैयारी करता है बोर्ड का एग्जाम समझ गए, अगर उस तरह से एक 10वीं क्लास वाले बच्चे की तरह एक साल अगर इंसान इधर तैयारी कर ले कंपटीशन में, तो वो टॉप 10 में आ जाएगा इधर मेरिट में। एक 10वीं क्लास के बच्चे की तरह तैयारी करना आसान नहीं होता है। बोर्ड के एग्जाम कितनी सीरियसली गंभीरता से लेता है, वो पूरे साल भर पढ़ता है। और जो कंपटीशन एग्जाम होते हैं इसमें ज्यादातर विद्यार्थी हैं वो 2-3 महीने में एग्जाम को पास करना चाहते हैं। पूरी लाइफ जो चीज आपको देगी, पूरी लाइफ सेटल होगी, उसके लिए वो केवल 2-3-4 महीने लगाना चाहते हैं। 1.5-2 साल तक गंभीरता से डेली का तैयारी करना, ये इतनी जो मेहनत है, रामायण है, ये नहीं करना चाहते। मुश्किल से 10% ही करते हैं और वो निकल जाते हैं वो। तो आपने ईमानदारी से तैयारी की है तो जो पड़ोसी है उसको ज्यादा ऐसे मत सोचना। और एक बात इसमें और है कि जो सीरीज है वो भी सबकी अलग-अलग आती है, डिफरेंट आती है, सीरीज सेम नहीं होती। ऑप्शन तक तक भी ऊपर नीचे हो जाते हैं। किसी के ए ऑप्शन में लिखा है महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम, किसी के आपके जो पास वाले के नाम में लिखा है ए ऑप्शन में चेतक, हो सकता है कि वो आपके डी ऑप्शन में चेतक आए, तो ये भी हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि दूर से दिख रहा है कि उसके ए पे उसने उस क्वेश्चन का निशान लगा रखा है, तो मैं मेरे वाले में भी इस क्वेश्चन में ए पे निशान लगा दूं। हो सकता है जो ऑप्शन उसका अलग हो वो आपको नजर नहीं आ रहा हो। ये छोटी छोटी मिस्टेक है जो विद्यार्थी कर देते हैं, ये नहीं करनी है। इसके बाद जो समय है, हालांकि हर रूम के अंदर जो है वो घड़ी जो है दीवार पे लगी होती है, और अगर कहीं नहीं लगी भी हो तो जो आपके शिक्षक वगैरह या जिनकी ड्यूटी है उस Exam Hall में, तो उनको जो है आप ध्यान से रखिएगा। उनसे जो टाइम पूछते रहें 15-20 मिनट में या आधी घंटा में, या वो अपने आप ही बताते रहेंगे। या जैसे मान लीजिए स्कूल में घंटी वाला सिस्टम होता है, घंटी बजती रहती है कि आधा घंटा होने पे एक घंटी बज गई, तो इस तरह का भी आप ध्यान में रखिए।
ऐसा नहीं हो कि आप जो है किसी क्वेश्चन में इतना डूब जाएं कि आप एक ही क्वेश्चन में 15 से 20 मिनट अपने लगा दें। इस तरह की गलतियां नहीं करनी आपको। टाइम मैनेजमेंट, टाइम साथ साथ में ध्यान में रखना है, वो भी आप ध्यान में रखिएगा। देखिए कई बार आपके रूम में कुछ और समस्याएं भी आ जाती हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपके एक एग्जाम रूम के अंदर दो जो है उनकी ड्यूटी है, दो अगर वहां शिक्षक हैं, कई बार जिनकी ड्यूटी होती है वो क्या करते हैं, आपस में बात करने लग जाते हैं। हाँ सर मैं तो वहां गया था, उनकी बातों का कोई लेना देना नहीं आपसे, लेकिन वो बात करने लगते हैं, आपका ध्यान बार बार डाइवर्ट होता है। ये चीजें भी मैंने देखी है। तो बड़े ही आराम से उनको कह दीजिए कि सर आपसे विनती है कि हम डिस्टर्ब हो रहे हैं, ये हाथ जोड़ की विनती है, प्लीज कृपया करके आप शांत हो जाइए। कोई इसमें जरूरत नहीं है कि साहब मैं सर को कह दूंगा तो ये क्या सोचेंगे, मुझे तो शर्म आ रही है। शर्म वर्म कुछ मत करना, वरना बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। क्योंकि वो जो बातें करेंगे आपके कम से कम 30, 35, 40 क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो बहुत आपको सोचने पर आपको पूरा दिमाग लग जाएगा वहां पे। और अगर टीचर बार बार बात करेंगे आपस में वो बोलेंगे तो आप उससे डिस्टर्ब होते हैं। अगर इस तरह से बात करना आपस में शुरू कर दें शिक्षक, उनको वहीं मना कर दीजिए कि सर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कृपया करके बात ना करें, हम जो है डिस्टर्ब हो रहे हैं, हमारा ध्यान नहीं बन पा रहा है। तो वैसे समझ आएगा, फिर वो नहीं बोलेगा वो। तो थोड़ा ये आप ध्यान में रखना, अपना नुकसान नहीं करना है आपको। जो ऑप्शन पहली बार में माइंड में आए 90% वही सही होता है। ये किस चीज के बारे में सही होता है, जहां दो ऑप्शन में आपको डाउट हो कि ए है या बी है या सी है या डी है। अगर आपको किसी इस तरह से डाउट हो रहा है तो पहली बार क्वेश्चन पढ़ते ही आपके दिमाग में क्या आया था। अब जैसे मान लीजिए कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था, तो ये क्या ये इस, इसमें ये है क्या कि आप पहले ऑप्शन पढ़ोगे चार, तब आपको पता पड़ेगा कौन सा है। भाई चीजें आपने इतने अच्छे से पढ़ रखी होगी, वो आपने पढ़ते ही आपके आ जाएगा कि अच्छा घोड़े का नाम ये होगा। ऑप्शन में देखोगे कि अच्छा ये घोड़ा, ये रहा चेतक, ये आपने कर दिया। तो कई बार दो ऑप्शन में, तीन ऑप्शन में आपको इस तरह का डाउट होता है। और कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि डेढ़ सौ क्वेश्चन में से कुछ क्वेश्चन का ऐसा होता है कि जैसे एक क्वेश्चन यहां पूछा, उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन भी कहीं और आ गया उसी पेपर में ही, तो वो आपका क्वेश्चन बिल्कुल हो जाएगा। एक ही क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन आपके सही हो जाएंगे। तो कई बार कुछ ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं जो इधर भी उत्तर मिल रहा है और वो उत्तर को कहीं वो आगे जो है आपका क्वेश्चन बना के दे रहा है, तो इस तरह से भी हो जाता है। इसीलिए मैं कहता हूं एक बार पूरे पेपर को डेढ़ सौ क्वेश्चन आप अपनी आंखों से निकाल दीजिए, तो ये बेनिफिट होता है उसका।
अब हम बात करते हैं, और मन को जो है वो आपको शांत रखिएगा। ऐसा नहीं है कि आप एग्जाम देने जा रहे हो तो इतना खतरनाक सोच ले दबाव में सारा मिक्स ही हो गया दिमाग में। आप पांच दस मिनट तक आपको दबाव महसूस होगा और जो ही एग्जाम आपके पास में आएगा, आप एक बार पेपर, जब तक आप पेपर ओपन करेंगे, क्योंकि जब पेपर आपके पास में आ जाएगा उस वक्त ये होगा कि आपको अभी ओपन नहीं करना, पांच मिनट रुकिए, अभी घंटी नहीं बजी, तो उस वक्त आपके जो दिल की धड़कनें हैं वो ऐसे होगी झप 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 यूं। जो ही पेपर मिल जाएगा पांच दस मिनट बाद आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे और उस वक्त आपके फिर वही चीज काम आएगी कि आपने पिछले डेढ़ दो साल में क्या किया है, फिर वो चीज काम आती है। तो एक बार शुरू में घबराहट होगी और सबको होगी, सिर्फ उसको घबराहट नहीं होगी जिसने कोई तैयारी नहीं की कभी, और बिल्कुल मस्त बिंदास होके एक घंटे में पूरा पेपर कर दूंगा साहब, धड़ाधड़ ये ऑप्शन लगाऊंगा सारे गोले काले करूंगा, सिर्फ उसके टेंशन नहीं होगी। टेंशन जो तैयारी कर रहा है उसके तो सौ परसेंट टेंशन होगी, क्योंकि उसको मन में यह है कि मैंने इतनी मेहनत की है, पता नहीं क्या होगा, होगा अच्छा ही, लेकिन टेंशन फिर भी होती है। तो इसलिए थोड़ी देर में मन को शांत रखें और आराम से अपना जो है पेपर डेढ़ सौ क्वेश्चन Solve करें। क्वेश्चन आपको सारे अटेंड करने हैं, किसी में आपको बिल्कुल भी हवा नहीं लग रही है कि नहीं मुझे तो, मैं तो जिंदगी में नाम नहीं सुना, तो फिर उसमें ऐसे देख लो कि ऊपर नीचे ऑप्शन वाले क्या है, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो पूरे तो आपको सारे करने हैं। अगर दस क्वेश्चन भी आपको नहीं आते तो दस के अंदर जो है सबके अंदर आप ऑप्शन भर दो, C C C C C option भर दो, आपको यही नहीं पता उसमें है क्या, दूर दूर तक नहीं पता आपको, आपने जिंदगी में नाम नहीं सुना, तो ऐसा तो है नहीं कि नहीं मैं तो, मुझे तो नहीं सुना तो मैं तो इसको एग्जाम में नहीं करूंगा। भाई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, पूरे एक सौ पचास करने हैं। तो दस क्वेश्चन में बिल्कुल भी नहीं पता है, हवा ही नहीं लग रही है, सी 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 एस एस जो भी आपको लग रहा है उसमें एक जैसे ऑप्शन भर दो, उसमें दो तीन कुछ तो सही होगा। तो जब नहीं करना है, जब आता ही नहीं है, तो फिर तो जो मर्जी है भरो उसमें, तो खाली तो नहीं छोड़ना है आपको, डेढ़ सौ क्वेश्चन पूरे के पूरे करने हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी और ये बातें भी जो है आपके जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तैयारी होती है बहुत अच्छे से होती है, लेकिन अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं रखो तो फिर दिक्कत होती है। तो आप इन छोटी-छोटी चीजों का ध्यान में रखिएगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए। और मैं एक बार फिर से आपको कह रहा हूं, जो विद्यार्थी कंटिन्यू पिछले डेढ़ दो साल से जुड़े हुए हैं यहां पर, और जितनी बातें मैंने आपको उनको बताई है, आप सबको यहां पे बताई है, और आपने अगर ईमानदारी से उनको फॉलो किया है, मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी से कह रहा हूं, हंड्रेड परसेंट गारंटी, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, और वो भी बहुत अच्छे नंबर के साथ। कट ऑफ 75 जाएगी तो आपके कट ऑफ आपसे नंबर ऊपर ही आएंगे, आपके 77, 78, 80 आपके नंबर ऊपर ही आएंगे कट ऑफ से। 2, 4, 5, 7, 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर, 25 नंबर, क्योंकि जो रास्ता मैंने आपको बताया था वो रास्ता आसान नहीं था भाई। मैंने Rpsc की किताबें शुरू करवाई थी, उसके साथ कितनी चीजें बताते थे, तो मैंने कहा था कि शुरू में बच्चों को लगता है कि Rpsc चलो हम पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, तो लेकिन बाद में जो है बच्चे ऐसे करते हैं कौन इतनी रामायण करे, कौन इतना पढ़े, डेली कार कितना नहीं, तो वो रास्ता आसान नहीं है वो, लेकिन वो रास्ता सौ परसेंट सिलेक्शन वाला है वो। तो आपने ईमानदारी से अगर हर चीज फॉलो की है तो अपने आप पे विश्वास रखना कि आपका सौ परसेंट सिलेक्शन होगा। तो इसी प्रकार से तैयारी करते रहिएगा, तो और भी हम बातें करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।